नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम लोग समोसे की पेटी कैसे बनती है, मसाला कैसे बनती है और कैसे फिलिंग करते हैं, कैसे पट्टी को बेलना है, प्रॉपर प्रोसेस जानेंगे और उसमें क्या गलतियाँ होती हैं वो भी आपको बताएँगे। देखिए अभी इन्होंने मैदे को ऐसे ऐसे करा और उसके ऊपर में अजवाइन छिड़का। ये अच्छा प्रोसेस है, हमें मैदे को ऐसे ही बनाना है और बीच में खाली जगह रखना है वाटर एंड मोइन के लिए और सॉल्ट वगैरह के लिए, जिसको हमें डिज़ोल्व करना है। जो अगर हम अजवाइन डाल रहे हैं तो अजवाइन को हल्का सा रगड़ के या टेम्पर करके मैदे के ऊपर ऐसे छिड़क देंगे अजवाइन को। अब इसमें ये ल्यूक वार्म वाटर डालेंगे। वाटर का टेम्परेचर आप 18 टू 20 डिग्री सेल्सियस तक मेंटेन कर सकते हैं, जो कि अच्छा होता है। ये मैदे का बनाने के लिए, मैदे की पट्टी बनाने के लिए, मल्ली लगाने के लिए। इन्होंने वाटर मेजरिंग जग से डाल रहे, बहुत अच्छी बात है। और वाटर डालने के बाद में इसमें मोइन के लिए जितना आपको फ़ैट यूज़ करना है आपके अपने रेसिपी के हिसाब से इसमें फ़ैट डालेंगे। ये ध्यान रखिए कि जिस फ़ैट में आपको डीप फ्राई करनी है वो फ़ैट अवॉइड करेंगे मोइन के लिए तो ज़्यादा अच्छा है। कोई दूसरा फ़ैट आप यूज़ कर सकते हैं मोइन के लिए तो अच्छा रहता है। ज़्यादातर मोइन के लिए आ, आप यूज़ कर सकते हैं, ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर डालडा यूज़ कर सकते हैं, घी यूज़ कर सकते हैं। इन्होंने मेजर करके अपना फ़ैट डाल दिया मोइन का, मोइन का फ़ैट डाल दिया और ल्यूकवार्म वाटर है तो बराबर वो फ़ैट भी मेल्ट हो जाएगा। अब ये क्या करेंगे, मल्ली लगाना शुरू करेंगे। मल्ली कैसे लगाया जाता है यह आप अभी देखिएगा। थोड़ा सा फैट कम रह गया था, इन्होंने बाद में डाला शायद। अब ये मल्ली धीरे धीरे आप देखिएगा जिस तरीके से, जिस प्रोसेस से ये मल्ली लगा रहे हैं, सेम प्रोसेस आपको भी फॉलो करना है मल्ली लगाने के लिए समोसा का। अब ये गलती है, इन्होंने ज्वेलरी पहना हुआ है जो कि हमें अवॉइड करना है। अपने स्टाफ को, कारीगर को या जो भी बना रहा है उसको बताने हैं ज्वेलरी यूज़ नहीं करना है वाइल प्रोसेसिंग में काम करते वक्त में। ये मैनुअल मल्ली लगाने का प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ। जब आपका छोटा फर्म है, छोटा मैन्युफैक्चरिंग है, बीस पच्चीस पचास सौ दो सौ तक ही समोसा बनाना है तो ये ऐसे इसको घोल ले रहे हैं, अंदर में सॉल्ट वगैरह जो भी है तब सारा घुल गया। अब ये देखिए प्रॉपर उसमें मिक्स कर रहे हैं, एकदम राइट प्रोसेस है मिक्स करने का। ऐसे ही हमें मिलाते रहना है, मिलाते रहेंगे ऐसे ही। देखिए बराबर इसको ऊपर नीचे आगे पीछे योग कर रहे हैं, जैसे एकदम बिल्कुल ऐसे ही जैसे सूप में फटकते हैं वैसे ऐसे ऐसे करेंगे तो पूरा ये बाद में थोड़ा देर के बाद देखेंगे क्रम्बली हो जाएगा। प्रॉपर जब क्रम्बली हो जाएगा तो इसको थापी मारेंगे ये। अभी फ़िलहाल इसमें थोड़ा सा और वाटर डालेंगे या ड्रॉपिंग करेंगे, वाटर डालेंगे, जितनी नीड है उतना ही डालना है, एक साथ वाटर को नहीं डालना है। और ये प्रॉपर तरीके से इसको मिलाते जाएंगे और अच्छे से मिल जाने के बाद ये इकट्ठा हो जाएगा एक साथ में। फ्रेंड्स वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लोगों में शेयर करके अवेयर कीजिएगा। ये अभी थापी लगाएंगे, इसके बाद में ये देखिए ऐसे दबाएंगे, प्रेस करेंगे, थापी लगाने मतलब प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद में ये बराबर छोटे से में हो जाएगा और चारों तरफ से ये जो कढ़ाई है चारों तरफ से मैदा यहाँ आ गया। ये प्रॉपर मुष्टि प्रहार हो रहा है। मुष्टि प्रहार करने के बाद इन्होंने ऐसे करके अब इसके बाद नीडिंग करेंगे। ये जो बिल्कुल राइट प्रोसेस है नीडिंग करने का। अगर मैनुअल नीडिंग कर रहे हैं तो ऐसे ही नीडिंग होती है मैनुअल। ये प्रॉपर नीडिंग है और ये नीडिंग अच्छे से कर रहे हैं। बस इन्होंने एक ही गलती करी है कि हाथ में इन्होंने कड़ा पहना है जो कि नहीं पहनना चाहिए। नेल बीट पूरा ट्रिम होना चाहिए, हाथ सैनिटाइज करके ही प्रोसेसिंग में काम करना चाहिए हमारे स्टाफ को। ये देखिए पूरा प्रोसेस है। मैं रेसिपी की क्वांटिटी यानी इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी नहीं बताता क्योंकि सबके अपने अलग-अलग रेसिपी हैं और सब लोग जानते हैं। मैं राइट प्रोसेस की बात करता हूँ क्योंकि यह क्यूलिनरी सॉल्यूशन का चैनल है, इसमें आपको वो सोल्यूशन देना हमारा कर्तव्य बनता है। जिस जो गलतियाँ होती है, आप, आपने देख लिया मल्ली लग गई। अब मल्ली लगने के बाद में इन्होंने पेटी बेलना शुरू किया, वो मल्ली की पेटियाँ बना रहे हैं। पेटी बनाने के पहले आप इधर देख रहे हैं कि इन्होंने उसको ढक के रखा है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि मल्ली लगाने के बाद उसको थोड़ा रेस्ट देना है। रेस्ट देने के बाद उसको निकाल, रेस्ट देना है, वो डिप कंटेनर में रेस्ट देना है और उसको ऊपर से ढक के देना है, नहीं तो फटने लगेगा। जैसे ये अभी बेलेंगे ना तो किनारी फटने लगेगा, तो वो ऐसा ना हो उसके लिए उसको पूरा ढक के रखना है, मॉइस्ट कंटेंट उसका बना रहे। अगर कभी लगता है कि ऊपर का लेयर आपको फटफट रहा है तो हल्का सा आप ग्रेजिनेस को यूज कर सकते हैं। ग्रेजिनेस यूज कर लेंगे तो जैसे कि इनका पट्टी जो है बेलन में एकदम लपेट के आ रहा है वैसे नहीं आएगा और प्रॉपर किनारी भी होगा। और ये बेलन लकड़ी का यूज़ कर रहे हैं। अब ज़माना आ गया है लकड़ी को छोड़ने का, क्योंकि लकड़ी में क्या होता है रेसेज वगैरह निकल के जा सकते हैं या कोई खड्डा वड्डा हल्का सा रह जाता है, हो जाता है आसानी से, तो उसमें पिछले प्रिपरेशन का प्रोडक्ट रहने के वजह से माइक्रोब्स जनरेट होता है और आपके प्रोडक्ट में भी चला जाता है। हालांकि ये फ्राई होगा तो आपको पता नहीं चलेगा, बट वो टाइम से पहले ख़राब हो जाएगा क्योंकि उसको सुथर टेम्परेचर मिलेगा तो वो फिर से जनरेट हो जाते हैं माइक्रोब्स। एक गलती और है, देख रहे हैं यहाँ पे ये चार्जर लगा रखे हैं, वो नहीं होना चाहिए, और आयरन नाइफ यूज़ कर रहे हैं वो भी नहीं होना चाहिए। अब ये मसाला बना रहे हैं, मसाला की जो आपकी रेसिपी है उसी को आप फॉलो कीजिएगा। बस ये हाथ से डाल रहे हैं, ये प्रोसेस मैं मना करता हूँ, मेजरिंग स्पून से ही डालना है, रखा हुआ है फिर भी हाथ से डाल रहे हैं, ये गलत प्रोसेस है। ये तड़का इन्होंने टेम्परिंग अपना रेडी कर लिया है, टेम्परिंग पूरा रेडी हो गया है। अब ये इसको थोड़ा देर भूनेंगे। तब तक मैं आपको ये बता दूं कि समोसे की पेटी जो आपने बनाया उसको रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है और रेस्ट एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे देना है, न कि फ्रीज़ में देना है। अगर आपने फ्रीज़ में रखा अगले दिन यूज़ करना है या फिर आपको कभी बाद में यूज़ करना है तो आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि समोसे की पेटी को जब आप बाहर निकालें तो उसको रूम टेम्परेचर पे लाएं। रूम टेम्परेचर पे लाने के बाद में उसको मॉइस्ट की हुई तौली या किसी ऐसे तौली को मैं अवॉइड करूँगा, मैं एलडीपी बोलूँगा, एलडीपी में उसको ढक लें और ऊपर हल्का सा फैट लगा दें। फिर उसके बाद उसके बॉल कटिंग करें और बॉल कटिंग करते वक्त भी हल्की सी ग्रेजीनेस अपने हाथ में लगाएँ, तो आपका जो समोसा फटेगा भी नहीं और खुलेगा भी नहीं। और फफोले के लिए मैं आगे बताऊंगा कि फफोले क्यों आते हैं, और एक प्रीवियस वीडियो है मेरा, मेरे चैनल पे आप देखेंगे, उसमें फफोले के बारे में मैंने बताया है कि क्यों फफोले आते हैं, क्यों छाले आते हैं। अब ये मेजरिंग स्पून का यूज़ कर रहे हैं, ये अच्छी बात है, बट प्रीवियसली इन्होंने जो है तड़का बनाते वक्त में ऐसे ही डाल दिया था। अब ये इसको मिक्स करेंगे, रोस्ट करेंगे, धीरे धीरे अपना ये मसाला बनाने का प्रोसेस करेंगे। फिर इसमें पोटैटो, ये फाइनली इन्होंने जो अपना मसाला मिक्स है ये लाया मेजर करके स्टोर से, ये अच्छी बात है, हमें भी ऐसे ही फॉलो करना है। एस एस की कढ़ाई है, ये भी अच्छी बात है, प्रॉपर तरीके से मसाले को भून रहे हैं। ये देखिए प्रॉपर प्रोसेस से मसाले को भुनाई हो रही है। पट्टी बेल दी गई फ्रेंड्स, उसके बाद में भी ओवल शेप में करने के बाद काट करके उसको रख दीजिए। रखने के बाद में साइड में ऐसे खुले में नहीं रखना है, कहीं पंखा चल रहा है वहाँ नहीं रखना है, ये ध्यान रखना है पट्टी को। तो उसको ढक देंगे, कैसे एलडीपी में ढक सकते हैं, किसी पीपी आपके पास में है उस पीपी में ढक सकते हैं आप, उसको खुला नहीं रखेंगे। खुला रखेंगे तो अगेन वही प्रॉब्लम फटने का खुलने का आएगा। अब ये इसमें आलू इसका पड़ गया है, मसाले का, समोसा के मसाले का आलू पड़ गया है। आलू दो तरीके से होता है, एक तो आप फ्राइड करके भी आलू को डाल सकते हैं इसमें, आप बॉयल आलू भी डाल सकते हैं। ज़्यादा लाइफ अगर आपको चाहिए होगा और समोसा एकदम कड़क चाहिए होगा और देर तक आपके पास कोई ऐसा है आपका दूर आउटलेट है फैक्ट्री से और वहाँ आपको भेजना है, तो आप समोसा के आलू को फ्राई करके जैसे टेम्परिंग किए उसमें मिलाइए। फ्राई किए हुआ आलू क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि उसमें से वाटर कंटेंट निकल जाता है और वो फ्राई हो जाता है प्रॉपर तरीके से, तो वो फिर वापस जो है वेपर नहीं छोड़ता है समोसे के अंदर में, तो समोसा कड़क बना रहता है, मॉइस्ट नहीं होता है, ढलता नहीं है ज़्यादा देर तक। अब ये मसाले को भी रेस्ट देना, और मसाला जब लग गया, मसाला कढ़ाई से निकालने के बाद फैला के रखना चाहिए। फैलाना भी इसीलिए है कि जब पेटी बना, पेटी को मोड़ करके फोल्ड करके उसमें मसाला भरेंगे तो वेपर निकल करके समोसे को गीले न कर दे और फफोली ना आ जाए, इसलिए मसाले को भी रेस्ट देना है पूरा फैला करके प्रॉपर तरीके से। ये देखिए प्रॉपर तरीके से ये फिल कर रहे हैं। उन्होंने भी एक पहन रखी है रिंग, जो कि गलत बात है, अवॉइड करना है, हमें अपने कारीगर को बताना है। ये देखिए प्रॉपर समोसा इंटैक्ट हो गया है। ये ऐसे प्रेस करना, जो तरीका है ना बिल्कुल सही तरीका है, ऐसे प्रेस करना। और ये ऐसे जैसे इन्होंने रखा है ऐसे आप भी रखिए, ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, वैसे निकाल के ज़्यादा देर तक अगर आपको रखना है, बाद में फ्राई करना है तो फ्रीज़ में आप डाल सकते हैं और फिर रूम टेम्परेचर लाने के बाद फ्राई करेंगे। इन्होंने समोसे निकालने के बाद फ्राइंग के लिए डाल दिया, इन्होंने टेम्परेचर अपना रेडी रखा और फ्राइंग हो रहा है। समोसा बहुत अच्छा निकल के आएगा, गोल्डन ब्राउन कलर का निकल के आएगा। अभी मैं बताऊंगा ये एमएस की कढ़ाई है, हम अगर एमएस की कढ़ाई में करेंगे तो थोड़ा सा रेडिश ज़्यादा होगा, अगर ये एसएस की कढ़ाई में होगा तो इतना ज़्यादा रेडिश नहीं होगा। और ऑयल का भी हमें ध्यान रखना है कि ऑयल ज़्यादा पुराना ना हो। ऑयल रिफाइनरी के लिए भी मैं आपको आगे एक वीडियो बनाने वाला हूँ, तो इस चैनल पे बने रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और ऑयल के बारे में जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उसमें ऑयल को बिना किसी केमिकल के कैसे ट्रीट करें, दोबारा रीयूज करने के लिए क्या करें, क्योंकि ऑयल जो है अगर हम कोई फ्राइड प्रोडक्ट बनाते हैं फ्रेंड्स, कोई नमकीन का काम करते हैं, तो सबसे महंगा पदार्थ आज के डेट में जो है हमारा तेल है। तो तेल में अगर हम बचत कर लेते हैं तो हमारा बहुत अच्छा फूड कॉस्ट हो जाता है और बहुत हम सेविंग कर सकते हैं। देखिए बहुत अच्छे तरीके से स्टीर कर करके ये समोसे को फ्राई कर रहे हैं और इतना स्टीर होने के बावजूद भी समोसा खुलेगा नहीं। और नॉर्मली आप देखते हैं कि खुलने के चांसेस तभी आते हैं जो टकिंग प्रॉपर नहीं होती है। तो दूसरा, टेम्परेचर अगर बराबर बना रहेगा, आपके फ्लेम बराबर रहेंगे और प्रॉपर ऑयल का टेम्परेचर रहेगा तो भी कोई इशू नहीं आएगा। ऐसे थोड़ा सा टाइम देना है और उसके बाद में अब ये निकालने का प्रोसेस आप देख रहे हैं, अब ये निकालेंगे, बस ये निकल गया समोसा आपका रेडी है पूरा। आप देखेंगे बहुत अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। आप भी जो मैंने सावधानियां बताया उस सावधानी को बरत करके ऐसा समोसा अपने यहाँ बना सकते हैं। इस समोसे को आप थ्रू आउट डे रखेंगे तो ये ढीला नहीं होगा, गीला नहीं होगा, मॉइस्ट नहीं आएगा, कड़क रहेगा और बराबर बना रहेगा आपके काउंटर पर भी। पूरे दिन की मैं गारंटी लेता हूँ। तो दोस्त ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ शेयर कीजिए, लोगों को अवेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। Thank you very much, have a good day.